सीधा रुख करते हैं मेरे सहयोगी Rajeev Ranjan की तरफ। राजीव, क्योंकि हम संविधान पक्ष देख चुके हैं, श्रीनगर के हालात जान चुके हैं, लेकिन इस पूरे मामले को लेकर हमेशा इतिहास का जिक्र किया जाता है और आप इतिहास के विद्यार्थी रहे हैं और बीजेपी एक मैसेज देने की कोशिश हमेशा करती है जब भी इसका जिक्र होता है या गृह मंत्री अमित शाह संसद में इसको लेकर स्पीच देते हैं कि ये कांग्रेस की गलती थी जिसे हमने सुधार दिया। सही में आपको लग रहा है कि वो मैसेज कन्वे हुआ है जनता तक?
देखिए रवि, इसमें प्रभाकर ने इसके कानूनी पहलू बता दिए। देखिए, जम्मू कश्मीर का जो मामला है वो उसको कई तरह से देखा जाना होगा। किसी भी घटना का जिक्र, किसी भी फैसले की समीक्षा सत्तर अस्सी साल बाद किस तरह से की जाएगी, आज जो फैसले हो रहे हैं उसकी समीक्षा अस्सी साल बाद कैसे की जाएगी, ये भविष्य बताता है। और उसके बाद उस समय की परिस्थितियाँ क्या होती हैं, उस समय क्या फैसले लिए गए थे और उस समय क्या हुआ था, उस समय की परिस्थितियाँ अलहदा होती हैं। देखिए, जब भारत आज़ाद हुआ 15 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को, तो अंग्रेज़ों ने वो जो पाँच सौ पैंसठ देसी रिया, रियासतें थीं वो उनको अधर में लटका दिया। उन्होंने एक चाल चली, वो छोड़ करके गए, उन्होंने उसका फैसला नहीं किया। उन्होंने रियासतों के ऊपर ये छोड़ दिया कि वो चाहे तो भारत या चाहे तो पाकिस्तान में विलय करें, और ये ये बात करके वो चले गए। मूल रूप से तीन रियासतों को छोड़ करके सारे ने भारत में विलय करने का फैसला लिया। सरदार पटेल का लौह नेतृत्व इसके लिए जो पूरी दुनिया में जाना जाता है, उसमें मैं बहुत ज़्यादा डिटेल में नहीं जाता। एक जूनागढ़ की रियासत, एक हैदराबाद की रियासत और एक जम्मू कश्मीर की रियासत, इन तीन रियासतों ने पाकिस्तान में विलय का फैसला किया। क्योंकि पाकिस्तान में कबीलाओं के नाम पर जो आक्रमण पहला किया गया था, और आपको मालूम है कि श्रीनगर तक, पट्टन के आगे तक वो पहुंच चुके थे आक्रमण में, और जो लड़ाइयाँ हुई उसके बाद जो जम्मू कश्मीर के राजा थे पहले, उनका मन कहते हैं कि दो तरह का था। लेकिन आपको ज़्यादातर इतिहास को कम लोग जो जानते हैं या उनकी स्मृति पटल पे कम होगा कि इन तीन राज्यों में, जूनागढ़, हैदराबाद और जम्मू कश्मीर में, सबसे पहले जम्मू कश्मीर के राजा ने फैसला किया कि वो भारत में विलय करने के लिए तैयार है। जूनागढ़ और उसके बाद जूनागढ़, छः आठ महीने के बाद जूनागढ़ और उसके बाद हैदराबाद का विलय के लिए वहाँ के नवाब तैयार हुए थे। सबसे पहले जम्मू कश्मीर के राजा ने विलय की जो अपनी सहमति स्वीकृति दी, तो उस समय जम्मू कश्मीर को कुछ स्पेशल स्टेटस देने की जो बात हुई, जिसके लिए धारा तीन सौ सत्तर इंसर्ट किया गया संविधान में, तो ये बातें तब से चली आ रही थी। लेकिन पूरी दुनिया को और देश के ज़्यादातर लोगों को ये कभी यकीन नहीं था कि धारा 370 को एक झटके में ऐसे ख़त्म किया जा सकता है। अब उसका दूसरा राजनीतिक पहलू है, किसी के कानूनी संवैधानिक पहलू अलग है, राजनीतिक पहलू दूसरा है। <coughs> भारतीय जनसंघ अपनी स्थापना के दिनों से लेके भारतीय जनता पार्टी अपने शुरुआती दिनों से लेकर के आज तक अमित शाह ने वो जो भाषण संसद में दिया था कि जब म्यूनिसिपैलिटी में हमारे दो लोग नहीं जीतते थे तब भी हम बैनर जो पीछे लगाते थे उसमें कहते थे धारा 370 खत्म करेंगे। भारतीय जनता पार्टी की आइडियोलॉजी हमेशा से विचारधारा इस बात की रही है और उन्होंने बहुत मजबूत तरीके से ये बात कही कि जब भी वो सरकार में आएंगे वो 370 खत्म कर देंगे। गृह मंत्री अमित शाह ने कहा था, ये फैसला लिया था और यकीनन जिस दिन ये फैसला लिया गया उस दिन देश की आंखें फटी रह गई थी, मैं ये मानता हूं। और सारे लोग जो संसद में बैठे थे वो भी, जो संसद के बाहर थे वो भी, जो jammu कश्मीर में रहते थे वो भी, जो jammu कश्मीर के बाहर रहते थे वो भी, किसी को एक बार की ये यकीन नहीं हुआ। लेकिन गृह मंत्री अमित शाह ने कहा कि इस देश की जनता ने हमें बहुमत दिया है और पहली बार की बहुमत में हमने ये फैसला नहीं किया, हम चाहते तो उधर भी करते, लेकिन हमने इंतजार किया। जब दूसरी बार हमें जनमत मिला है, जब दूसरी बार हमें बहुमत मिला है, तो हम अपने वायदे को पूरा कर रहे हैं और हमने ये कहा है इसलिए हम कर रहे हैं। उन्होंने अपनी राजनीतिक विचारधारा और अपने कमिटमेंट को पूरा किया है और उसी आधार पर वो आगे बढ़े। अब संविधान में ये व्यवस्था है कि कार्यपालिका और विधायिका का किसी फैसले से अगर जुडिशियल रिव्यू होना है तो Supreme Court ये फैसला करेगी कि ये फैसला सही है या गलत है। वो फैसला अभी थोड़ी देर में आ जाएगा। जिन लोगों का 370 हटाए जाने का विरोध था वो 20 से ज़्यादा याचिकाएं Supreme Court में पड़ी और सुनवाई होते होते आज का दिन आया जब फैसला होगा। फैसला जो भी आए, मैं आपको दो तीन चीज़ें अपनी तरफ से ये बताना चाहता हूँ कि दो हज़ार नौ उन्नीस में पाँच अगस्त को ये फैसला हुआ 370 हटाने का और पंद्रह, चौदह, पंद्रह, सोलह अगस्त में वहाँ पर गया था। अगर jammu कश्मीर की बात, अ, अ, कश्मीर, अ, देखिए jammu कश्मीर जब हम बात करते हैं तो रामबन के इधर जो कश्मीर के ज़िले हैं अलग हैं और जम्मू अलग है। जम्मू और कश्मीर का जिसको वैली बोलते हैं और जम्मू बोलते हैं, तो वो दोनों जगह का माहौल अलग-अलग है। जब मैं वहाँ गया था और बहुत सारी जगहों पर गया तो उस समय ऐसा लगता था जैसे आप किसी, अ, अ, क-, कर्फ्यू तो लगा ही हुआ था, लेकिन हर घर के सामने एक सीआरपीएफ का जवान करीब करीब खड़ा था। हम लोग पत्रकार के तौर पर वहाँ गए थे, 24 घंटे में एक, एक बार फ़ोन करने की हमको मोहलत मिलती थी, जब सब कुछ बंद था। जब हम लैंडलाइन पर लाइन लगाकर हर चैनल हर अखबार का संवाददाता एक बार एक फ़ोन कर सकता था। आज वो स्थिति 2019 में, तब देख के लगता था कि ये जो सरकार ने फैसला किया है, मैं डल झील पर भी गया था, वहाँ पर भी जो शिकारा वाले थे, मतलब सब कुछ सुनसान पड़ा था, कुछ किसी के समझ में नहीं आ रहा था कि क्या होगा। अभी मैं एक साल पहले jammu कश्मीर गया था और मुझे बताते हुए, चूंकि मैं सारे jammu कश्मीर के ज़िलों में गया हूँ, वो सारी रिपोर्ट माहौल क्या है के जरिए मैंने दिखाई भी थी, करीब 19 जिलों से मैंने रिपोर्ट की और कोई ऐसा जगह नहीं था जिसमें अनंतनाग हो, पुलवामा हो, जहाँ से भी।
जी।
तो अब जब मैं पिछले साल गया कोई अंतर नहीं था, बल्कि जीवन ज़्यादा सुकूनदायी और ज़्यादा स्वस्थ और स्वच्छंद तरीके से लोग दिखाई दे रहे थे। मैंने गांव-गांव लोगों से जाकर के पूछा, लोगों का ये कहना था, देखिए मैं हमेशा आम लोगों की बात करता हूँ, नेताओं की बात अलग है, आम लोगों को ये पता ही नहीं था कि 370 रहने से उन्हें 70 सालों में क्या नुकसान हुआ या फ़ायदा हुआ, और 2019 में 370 खत्म हो जाने के बाद उनका क्या नुकसान हुआ, उनका क्या फ़ायदा हुआ। उन्हें कुछ भी नहीं पता कि उन्हें इससे पहले क्या फ़ायदा था और उसके बाद उन्हें क्या फ़ायदा हुआ है। उनका जीवन पहले से ज़्यादा स्वच्छंद और स्वतंत्र मुझे दिखाई पड़ा और वो लोग मान भी रहे थे और आम कश्मीरी ये मानता है। देखिए, कश्मीर में ड्राई फ्रूट्स का बिजनेस है, सेब का बिजनेस है, इसके अलावा टूरिज्म है। हमारे साथी आसिफ सुहाफ अभी बता रहे थे कि 2 करोड़ फुटफॉल कश्मीर में हुए। मैं मैं आपको बता रहा हूँ, पिछले साल मैं गया था, आपको चार चार छः छः किलोमीटर लंबी लाइनें टूरिस्ट की डल झील पर देखी जा सकती थी। तो जहाँ भी व्यापार बढ़ेगा, पैसा आएगा, शांति होगी और वहीं पर विकास होगा। तो ये दो संवैधानिक तौर पर उसकी पोजीशन अलग है, लेकिन धारा 370 हटने के बाद कश्मीर के आम जीवन, जनजीवन पर इसका कोई नकारात्मक प्रभाव पड़ा है ऐसा मैंने नहीं देखा है।
जी।
आज जब फैसला आएगा और वहाँ के लोगों की, नेताओं की बात मैं कहता हूँ, नेताओं की का एक स्टैंड है वो अलग बात है, राजनीतिक विचारधारा अलग है, लेकिन वहाँ के आम लोगों के बीच में धारा 370 के रहने और हटने का बहुत फर्क मुझे दिखाई नहीं दिया।
बिल्कुल बिल्कुल, इस पूरे मुद्दे पे हमने देखा भी आम लोगों का दृष्टिकोण कुछ अलग है और सियासतदानों का अलग दृष्टिकोण है।